बॉलिवड आक्ट्रस ट्रिंकल खन्दा ने फिर्म बरसाथ से आक्टिंग की दुनिया में कदम रखा था आक्ट्रस के साथ साथ ट्रिंकल खन्दा एक लेकर भी है अपने करियर में उन्होंने तीन किताबे लिखी है जिसे बहुत पसंद भी किया गया है इसके अलावा ट्रिंकल खन्दा अपने बेबाक अंदास के लिए जानी जाती है जिसमें वह एवर्ट शो में कहती नजर आ रही है कि अक्षे कमार के पास पैसा और बाकी सभी चीज़े मेरी वजह से है दरसल ट्रिंकल खन्दा को स्टाइलिश लेखक का एवर्ट दिया जाता है जिसके लिए वो स्टेज पर जाती है स्टेज पर उनके साथ रापिड फाइर गेम खिला जाता है इसमें ट्रिंकल खन्दा को कुछ कलाकारों का नाम बताया जाता है जो उनके स्टाइल और फैशन सेंस के आधार पर अक्ट्रस को उन्हें एक टाइटल देना होता है जब ट्रिंकल खन्दा के सामने रनवीर सिंग का नाम लिया जाता है तो उनके मुझ से निकलता है ओ माई गॉड उनकी ये बात सुनकर विक्की कोशल कहते हैं ये अच्छा टाइटल है इसके बाद ट्रिंकल खन्दा से अक्षे कुमार को लेकर भी सवाल किया जाता है और उन्हें टाइटल देने के लिए कहा जाता है उनका नाम सुनते ही ट्रिंकल खन्दा कहती है जो भी उनके पास है ऐसा और स्टाइल वो एक महिला के कारण है जो की उनके पीछे है जैसे आइंस्टाइन की पतनी ने उनके लिए सब कुछ किया था उसी तरह मैंने भी अक्षे के लिए सब कुछ किया है इसके अलावा ट्विंकल खन्ना और अक्षे कुमार से जड़ा एक विडियो वाइरल हो रहा है इसमें रिपोर्टर अक्षे कुमार से पूछती है कि ट्विंकल का आपके स्टाइल पर कितना असर है इसके जवाब में जहां अक्षे कहते हैं कि सो प्रतिसत तो वहीं ट्विंकल खन्ना बीच में ही टोकते हुए बोलती हैं बिल्कुल नहीं ट्रिंकल खन्ना ने आगे रेपोर्टर की बात का जवाब देते हुए कहा कि अक्षे कमार की पसंद के बारे में खुलासा भी किया उन्होंने कहा कि इनके पास मुझसे जादा फुटवेर है इनके पास पिंक, पीली, हरी और बैगनी रंगी पैंट है वहीं जब अक्षे कमार ने पूछा कि आपने ही मुझे इन्हें खरीदने की सला दी थी तो जवाब पे ट्रिंकल खन्ना ने कहा कि मैं आपको इंद्र धनस खरीदने के लिए नहीं कह रही थी जी हाँ बता दें कि अक्षे कमार और ट्रिंकल खन्ना की शादी साल 2001 में 17 जन्वरी को भी थी मीडिया रपोर्ट के मताबिक अक्षे कमार ने ट्रिंकल खन्ना को फिल्म मेला की रिलीस पर प्रपोस किया था बता आजाता है कि चिंकल खन्ना उस समय आक्टिंग की दुनिया में अपनी जगह बनाने की कोशिश कर रही थी और उन्होंने अक्षिकमार से कहा था कि अगर मेला फ्लॉप होती है तो वो उनसे शादी कर लेंगी जी हां तो आपके उस पर क्या कहना है कमेंट बॉक्स में बत